नित नूतन सोपान तै करते इन ही जिलों में से एक है राजनांद गाउं मा बमलेश्वरी की कृपा वर्षा से आप लावित राजनांद गाउं उतकृष्ट साहित की उर्वरा भूमी राजनांद गाउं इसी जिले का इंदिरा कला इवं संगीत विश्व विद्याले खेरागर भेलाता है साथ सुरों की सुरीली स्वर लहरियां यहीं अंतराष्ट्रिय एस्ट्रो टर्फ पर साहस की हॉक्की से युवा हॉसले शॉट्स लगाते हैं चालीस करोड की लागत से कायां कल्पित होता दिगवजे स्टेडियम हो या सोमनी कम मौडल कॉलेज वन चेतना केंडरो या रूर बन प्रोजेक्ट सब कहते हैं अदुभत विखास की कहानी अपनी जुवाई इसी राजनान्द गाउं की छे रत्न रूपी विधान सभाओं में से हर एक ने जरन बद्ध रूप से उन्नती पत पर चलकर अपना एक विशिष्ट स्थान अर्जित किया है यही कारण है कि राजनान्द गाउं की किसी भी विधान सभा में कदम रखते ही विखास की आभा सहज परिलक्षित हो जाती है कंदारी की धरा पर सीना ताने खड़ा यूपर केवल्पुन नहीं है मोहला मानपुर विधान सभा का साहस भी है खुजी विधान सभा में पर्वतों का वक्ष चीर कर वसलों से मिलने जाती है उन्हें भिगोती ये नहें नहीं शांसन के हिम्मत की परिचायक है जल के रुद्र आवे को अपने बाहुपाश में जखने है ये जो मोंगरा का पराज है न ये सुचक है धैरिका खेरा लगर एक ऐसी ही विधान सभा है जहाँ संगीत के सुरों की भाती विकास के भी असंखे सुर गूंचते है राजनान्द गाउं जले का ये विशिष्ट उन्नत स्वरूर साक्षी है परिवर्तन का साक्षी है परिवर्तन के नए आयान छूते राजनान गाउं का इस जले में उन्नती का जो अनहद राज गूंज रहा है